और इसे बीच सूत्रों के हवाले से आपको बड़ी खबर बता दे कॉंग्रेस को 9 सीट देने पर आरजडी सहमत हुआ है तो सीटों के नाम पर आज अंतिम चर्चा आरजडी पूर्निया सीट देने को तैयार नहीं है ये सूत्र बता रहे हैं किशन गंच, कटिहार, सुपॉल, भागलपूर, समस्तेपूर, पत्ना साहिब, मुझजपरपूर, शिभर और पश्मी चमपारंड के साथ-साथ वालमिकी नगर, सासाराम, गुपाल गंच सीट पर कॉंग्रेस चुनाव लड़ सकती है तो सूत्रों के हवाले से आपको इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं सीटों को लेकर सहमती बन चुकी है और बताएए जा रहा है कि 9 सीट कॉंग्रेस को मिल सकती है हलाकि पूर्निया सीट को लेकर सस्पिन सभी भी बरकरार है क्योंकि सूत्र ये बता रहे है कि आरजरी पूर्निया सीट देने को तयार नहीं है जबकि आपको पता होगा कि पपू यादब ने कॉंग्रेस ससलिये जोइन किया क्योंकि पूर्निया से चुनाव लड़ना चाहते थे शिवम प्रता अपधिक जानकारी के साथ जुड़ेवे शिवम क्या सहमती बन गई कौन-कौन से सीटे हैं जो किसके खाते में जाने वाली है जो फीडबक में मिला था वो लेकर अपने पिता लालू परसाद यादों के पास गए हैं और वहीं केसी वेलो गुपाल जो कॉंग्रेस पार्टी के महासा चाहते हैं जो उनका फीडबेंट है वो लेकर राहुन गांधी और पार्टी के पास पहुंचे हैं अभी सूत्र ये दावा कर रहे हैं कि आरजेडी मुडिया सिर्फ देने को सयार नहीं है लेकिन आज जो बैटक होने वाली है इसमें कॉंग्रेस इसको लेकर और दबाओ बनाएगी यानि कि अभी आप ये कह सकते हैं कि पप्पू का मामला अधार में दूसरी बड़ी बाओ कि जो कल बैटक होई उसका माहो सकारात्मक रहा लेकिन कॉंग्रेस पार्टी मजबू सीटों की मांग कर रहे हैं कॉंग्रेस का ये कहना है सिर्फ संक्या बनके हिसाब से काम नहीं होगा हमें सीटे मजबू चाहिए आज सूत्री दावा करने कि आज दूपैर में एक और बैटक है अभी तक की जो इस्टिती है उसके बतावे कॉंग्रेस किशंगन, कटियार, सुपॉल, भागलकूर, समस्टिपूर, पटना साहिब, मुझफरपूर या सिवर में, पश्मी जंपारण या वालमीक नगर, सासाराम और घुपाल के इन में से एक सीट इन में से ललेगी मंगर साहब बार साहम होई बैटक को लेकर तेजस्ट्व यादो, लालू यादो से स्विर्वेग लेने के बाद, आज एक बार सिर्फ कॉंगरस देताओं के साथ बैटक करेंगे और उसके बाद फाइनल मोहर लग जाएगी और आने वाले इसी वीक में पटना में सीट सेरिंग का एलान हो जाएगा लेकिन शिवम वो और कौन-कौन सी सीटें हैं जिसको लेकर पेंच वसा हुआ है, क्या इसको लेकर कोई खबर है, पूनिया की सीट तो हमने देख ली चले शिवम आपस पर नजर बनाई रखे, देखना होगा आज की बैठक में क्या कुछ फैसला लिया जाता है इंडिया लाइंस की तरफ से